आप यहाँ अकलियत से ताल्लुक़ रखने वाले, माइनॉरिटी ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुसलमान हैं। आप उन तमाम लोगों को चौपाल के इस मंच से क्या कहना चाहेंगे जो कहते हैं कि मुसलमानों के लिए अब यहाँ जीना बदहाल हो गया है, उनको कोने में घसीट दिया गया है? और मैं पॉलिटिक्स में नहीं जा रही हूँ, बिल्कुल नहीं जा रही हूँ। वो लोग यहाँ रह नहीं सकते हैं, यहाँ पर हर जगह जय श्री राम के नारे गूंज रहे हैं और मुसलमान अभी डरा हुआ है बहुत। क्योंकि मैं आपसे ये सवाल पूछ सकती हूँ, आप ईमानदारी से जवाब देने वालों में से एक हैं।
नहीं यार, जहाँ तक सवाल हिंदू या मुसलमान का है, देखो सबको हक बराबर मिला है। अगर यहाँ पे कोई दिक्कत होती या यहाँ पे कोई परेशानी होती तो हम ही नहीं होते, या जहाँ पर किसी भी नॉन मुस्लिम को अगर परेशानी होगी तो वो वहाँ पे नहीं रह सकता है, वो सीधी सी बात है। अब जहाँ तक कुछ चीज़ें ऐसी जो क्रिएट आपने सोशल मीडिया पे भी देखी हैं कि जय श्री राम श्री राम के नारे लगे हैं या फिर कुछ दंगे फसाद हुए हैं, तो वो लोग चाहते ही वो हैं, उसके उसके अलावा वो लोग कुछ नहीं चाहते। आप मुझे बताइए, मेरे मेरे विलेज की मैं बात करता हूँ, हमारे में आधे आधे लोग हैं, बीच में से एक रोड गई है, आधे इधर है आधे इधर हैं। आप यकीन नहीं करोगे, एक दूसरे के जो फेस्टिवल होते हैं उन पे ऐसे जाते हैं जैसे उनका खुद का फेस्टिवल हो। आप यकीन नहीं करोगे, जब होली होली आती है, होली का जब वो आग जलाते हैं ना वहाँ पे, वो लोग इनवाइट करते हैं हम लोगों को, हम लोग जाते हैं, हमारे ऊपर एक छींट होली की नहीं आती है और हम उनके घर खाना खा कर आते हैं। तो यार कैसे, अब देखो बातें बनने को तो हमारे ऊपर ही बन जाती हैं, मैच क्यों हार गए, तुमने बॉल वाइड फेंक दी, तुमने नो बॉल कर दी। अब इसका तो सवाल आपका इसका जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि देखो हर आदमी की चॉइस अलग है, हर आदमी का रहने का तरीका अलग है, हर आदमी की सोच अलग है। हाँ ज़रूर कुछ ना लोग, हर धर्म में आपको दो दस पाँच लोग ऐसे ज़रूर मिल जाएंगे जो सामने वाले को पसंद नहीं करते हैं, तो मुझे उस चीज़ से कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। जैसे वो सजदे वाली बात आई थी, अरे अगर आज आपका मंदिर बन रहा है तो जय श्री राम कहने में किसको क्या दिक्कत है? अरे हज़ार बार बोलो ना, आप हज़ार बार बोलो।
माशाअल्लाह, माशाअल्लाह।
अगर मुझे अल्लाह अकबर बोलना है तो मैं एक हज़ार बार बोलूँगा, क्या ही फ़र्क पड़ रहा है इसमें? किसी का कुछ जाता नहीं है, किसी का कुछ आता नहीं है। लेकिन भाई जो गेम खेलता है वो खेल सकता है,
ऐसी मोहब्बत आपको कितनी बार मिली है? जो लोग गेम खेलते हैं सोशल मीडिया पे आपको कई बार टारगेट पर भी लिया गया है।
क्या ही फ़र्क पड़ रहा है यार। मैंने तो पहले भी बोला है, जो लोग इतनी हद तक गिर सकते हैं, जो लोग मीन्स लाइक अगर आप क्रिकेट को प्यार करते हो तो आपके मुंह से वो वर्ड नहीं निकलेंगे, तो मैं माइंड ही नहीं करता। सबसे पहली बात तो मैं देखता ही नहीं हूँ क्या चल रहा है। आपको जो चलाना चला लो, बॉल टेढ़ी चल रही है, बॉल सीधी चल रही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आज अगर मैं अच्छा कर रहा हूँ, आज मैं इस मंच पे बैठा हूँ, मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पे बैठा हूँ। क्योंकि जब मैंने अच्छा नहीं किया तो मैं यहाँ इधर नहीं था ना चौपाल पे।
अरे किसी से तो फर्क पड़ता होगा ना प्रभु।
क्या ही फर्क पड़ना है यार लाइफ में।
अच्छा, मतलब कोई ऐसी चीज होगी ना जिससे चिढ़ मचती होगी, गुस्सा दिलाता, कुछ गुस्सा दिला देता होगा, या
देखो नहीं, ग- मुझे एक ही चीज़ है कि
किससे चिढ़ते हैं आप सबसे ज्यादा, किस चीज से चिढ़े आप?
चोरी चकारी से यार, अगर आपका प्रोफेशन है, आप अपने प्रोफेशन में अगर आप अपने आप से चोरी कर रहे हो, मतलब आप धोखा दे रहे हो सामने वाले को भी, फैमिली को भी और ख़ुद को भी। तो मेरे हिसाब से सबसे गंदी चीज़ है वो, तो आपको नहीं करना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि बहुत स्मार्ट बन के दिखाते हैं, बहुत होते हैं ऐसे, लेकिन पीछे से कैसे हैं वो आपको भी पता होता है कि ये इंसान कैसा है। आप सामने ना बोलो लेकिन पीछे ज़रूर बोल दोगे उसके कि इसकी औकात तो मैं पता है। तो वैसा नहीं होना चाहिए।